Hello friends, cook with Sonam में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए बहुत ही हेल्दी चटनी की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो कि है palak ki chutney की रेसिपी। इसको आप पूड़ी, पराठे, चावल किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए इसकी रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक बंच पालक लिया है, इसको अच्छे से कट कर लिया है। इसको मैंने पहले से ही धोकर साफ़ करके रखा था। और पालक बहुत ही बारीक काटनी है, महीन महीन, मतलब बहुत मोटी नहीं होनी चाहिए। और इसके आप पत्ते पत्ते यूज़ करेंगी तो और अच्छा रहेगा। इसके जो डंठल होते हैं उनको आप हटा दीजिएगा। इस तरह से देखिए पूरी पालक मैंने कट कर ली है। और यहाँ पर मैंने ये दो मीडियम साइज़ के टमाटर और दो प्याज लिए हैं। आठ से दस लहसुन की कलियाँ लीजिएगा। ये मेरी लहसुन थोड़े से मोटे थे तो मैंने यहाँ पर पाँच लिए हैं। और इन सबको आपस में मिक्स करके इसमें मिक्सर ग्राइंडर में पीस लिया है मैंने और इसका पेस्ट बना लिया है। और यहाँ पर एक कढ़ाई गरम करने के लिए मैंने रख दी थी। इसमें थोड़ा सा ऑयल डाला है, रिफाइंड ऑयल लिया है। आप चाहें तो मस्टर्ड ऑयल भी ले सकते हैं। इसमें एक चम्मच राई डाल रही हूँ, काली वाली राई है। एक चम्मच चना दाल और एक चम्मच उड़द दाल। इन सबको अच्छे से भून जाने देंगे। और भुनने के बाद इसमें एक पिंच हींग डालेंगे और ये दो लाल मिर्च डाली हैं तोड़ के और कड़ी पत्ता डाल दिया है। इन सबको अच्छे से भून लेंगे और भूनने के बाद इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे और चिली पाउडर इसमें ज़्यादा ऐड करेंगे। आपको नहीं चाहिए तो आप कम भी यूज़ कर सकते हैं। एक चम्मच चिली पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर। इन सबको बिना पानी डाले अच्छे से भूंज लेंगे। और ये मैंने यहाँ पर ये पेस्ट बनाया था जो उसको इसमें ऐड कर दिया है और इसको भून लेंगे जब तक कि तेल सेपरेट ना हो जाए इसमें से। तो इसको थोड़ा सा चला के अच्छे से मसालों के साथ मिक्स कर देंगे। इसमें मैं किसी भी तरह का कोई पानी यूज़ नहीं कर रही हूँ। और अब इसमें मैं नमक डालूँगी, स्वाद अनुसार नमक डालूँगी। मैंने यहाँ पर एक चम्मच नमक डाला है और इसको मैं ढक कर पाँच मिनट के लिए पका लूँगी। पाँच मिनट हो चुके हैं। ये देखिए तेल सेपरेट हो चुका है। अब इसको मिक्स करने के बाद इसमें जो पालक मैंने कट करके रखी थी ना, वो पालक ऐड करेंगे। एक बार अच्छे से चला देंगे तो जो तेल जो हमारा सेपरेट हुआ था वो फिर से मिक्स हो जाएगा। तो ये हमने यहाँ पर जो पालक कट करके रखी थी वो इसमें ऐड कर दी है पूरी की पूरी। और इस पालक को भी इस मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। ये खाने में बहुत ही टेस्टी बनी थी। पालक मिक्स कर दी है अच्छे से। ये देखिए ये पूरी पालक अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। अब सॉफ्ट होने के बाद इसको हम ढक देंगे। ढक के दो से तीन मिनट के लिए और पका लेंगे।
पालक अगर आपकी फ्रेंड्स पहले से आप धो के रखेंगे ना तो देखिए इसमें कितना कम पानी छोड़ा है। अगर आप पहले से धो के नहीं रखेंगे तो ये पालक में बहुत सारा पानी निकलेगा, तो आपको काफ़ी देर तक इसको सुखाना पड़ेगा। तो इसलिए पालक आप पहले से दो तीन घंटे पहले से धो के रख दीजिएगा। अगर आप तुरंत धो के और तुरंत बनाएंगी ना तो पालक में बहुत सारा पानी आएगा। तो ये देखिए चटनी हमारी रेडी हो चुकी है। तो आइए इसे सर्व कर लेते हैं। और आपसे बोलना चाहूँगी, अगर आपको मेरी रेसिपीज़ थोड़ी सी भी अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन भी दबाइएगा ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और ये बिल्कुल फ्री है, इसमें किसी भी तरह का कोई चार्ज नहीं है। और इसको मैं यहाँ पर राइस के साथ सर्व कर रही हूँ। आप चाहें तो रोटी, पूड़ी, पराठा और आप सफ़र पे भी इसे लेके जा सकते हैं। और ये खाने में बहुत ही टेस्टी और यम्मी था फ्रेंड्स, आप इसे बनाकर ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो देखते रहिए मेरे वीडियो और मिलती हूँ एक नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you.
Wow!